Kapil Dev भारत के महानतम क्रिकेट आइकनों में से एक हैं। भारतीय क्रिकेट पर बड़ा प्रभाव Kapil Dev क्योंकि उनकी प्रेरणा और हरफनमौला प्रदर्शन ने 1983 विश्व कप जीत में मदद की। Kapil Dev निखंज का जन्म 6 जनवरी 1959 को Chandigarh में एक सागौन व्यापारी रामलाल निखंज और उनकी पत्नी राजकुमारी के घर एक पंजाबी हिंदू परिवार में हुआ था। उनका परिवार विभाजन के बाद फाजिलका चला गया और अंततः Chandigarh चला गया। Kapil Dev निखंज एक भारतीय पूर्व क्रिकेटर हैं। क्रिकेट के इतिहास में सबसे महान ऑलराउंडरों में से एक, वह एक तेज मध्यम गेंदबाज और एक हार्ड हिटिंग मध्यक्रम बल्लेबाज थे। देव क्रिकेट के इतिहास में एकमात्र खिलाड़ी हैं जिन्होंने टेस्ट में 400 से अधिक विकेट, 434 विकेट लिए हैं और 5000 से अधिक रन बनाए हैं। 1978 में वह भारतीय क्रिकेट टीम में शामिल हुए और बमुश्किल पाँच साल बाद उन्होंने 1983 में क्रिकेट विश्व कप में भारत की कप्तानी की। सभी बाधाओं के बावजूद टीम ने विश्व कप जीता और जैसे ही कपिल ने प्रतिष्ठित ट्रॉफी जीती, उन्होंने आत्मविश्वास भी बढ़ाया। 750 मिलियन भारतीयों का। Kapil Dev क्रिकेट विश्व कप जीतने वाले पहले भारतीय कप्तान बने। वह अभी भी किसी भी टीम के लिए विश्व कप जीतने वाले सबसे कम उम्र के कप्तान 24 साल की उम्र में हैं। वह 1985 में क्रिकेट की विश्व चैंपियनशिप जीतने वाली भारतीय टीम का भी हिस्सा थे। 2023 तक वनडे में नंबर फाइव या उससे नीचे बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाज द्वारा बनाए गए सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर 175 का रिकॉर्ड Kapil Dev के नाम था। उन्होंने 1994 में 201 दिवसीय विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी के रूप में संन्यास ले लिया। सेवन और टेस्ट क्रिकेट में सबसे अधिक विकेट लेने का विश्व रिकॉर्ड अपने नाम किया। इस रिकॉर्ड को बाद में 2000 में कर्टनी वॉल्श ने तोड़ा। 1982 में देव को पद्मश्री और 1991 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। 2002 में उन्हें विजडन द्वारा सदी के भारतीय क्रिकेटर के रूप में नामित किया गया था। 1 मार्च 2010 को देव को ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया। 2013 में उन्हें CK Naidu lifetime achievement award मिला, जो बीसीसीआई द्वारा किसी पूर्व खिलाड़ी को दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। देव ने 1980 में रोमी भाटिया से शादी की, जिनसे उनकी एक बेटी अमिया देव है, जिसका जन्म 16 जनवरी 1996 को हुआ।
Kapil Dev में आत्मविश्वास, अदम्य साहस और सभी बाधाओं पर जीत हासिल करने का जज्बा था। उन्होंने चार किताबें लिखी हैं, तीन आत्मकथात्मक और एक किताब सिख धर्म पर। आत्मकथात्मक कार्यों में शामिल हैं बाय गॉड्स डिक्री 113 जो 1985 में आई, क्रिकेट माई स्टाइल 114 1987 में और स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट 2004 में। 115 उनकी नवीनतम पुस्तक जिसका शीर्षक वी द सिक्स है 2019 में जारी की गई थी। मई 2007 में देव कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में जी टीवी द्वारा शुरू की गई upstart Indian cricket league ICL में शामिल हो गए और उन्होंने अपने फैसले का विरोध करने के बजाय बीसीसीआई की संरचना की सराहना करते हुए इसका बचाव किया। हम एक प्रतिद्वंद्वी टीम बनाने के बारे में नहीं बल्कि मदद करने के बारे में सोच रहे हैं। भारतीय बोर्ड और अधिक प्रतिभाएं खोजेगा। सेवानिवृत्त होने के बाद उन्होंने सितंबर 1999 और सितंबर 2000 के बीच भारतीय राष्ट्र सुश्री अलग ने अपने और Kapil Dev की तस्वीर के साथ महान क्रिकेटर द्वारा दिए गए ज्ञान को साझा किया। यहाँ वे सबक हैं जो उसने सीखे, जीतने के लिए मत खेलो, जुनून के लिए खेलो। अपने बच्चों के चरित्र पर ध्यान दें, अंकों पर नहीं। Kapil Dev के जीवन से युवा जो सबसे बड़ा सबक सीख सकते हैं, वह है समर्पण की गहरी भावना के साथ आने वाले आनंद के लिए जीवन में आह्वान करना। अन्य सभी परिणाम और लाभ पूरी तरह से आकस्मिक और अस्थायी हैं। एक तकनीकी गेंदबाज के रूप में उन्हें हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता था। जैसे जैसे मैं जीवन के एक नए चरण में प्रवेश करता हूँ और मेरा दायरा बढ़ता है, मैं नई चीजें सीखना शुरू करता हूँ।